अगर आपको option Chain पढ़ना कॉम्प्लिकेटेड लगता है तो this video is for you. तो कोई भी इंडेक्स होता है या कोई भी स्टॉक होता है जिसमें मार्केट में ऑप्शंस ट्रेड होते हैं तो उसकी एक option Chain होती है और उस पर्टिकुलर option Chain की एक एक्सपायरी होती है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे सारे इंडाइसेस आ जाते हैं, यहाँ पे सारे स्टॉक्स आ जाते हैं और यहाँ पे सारी एक्सपायरी डेट्स आ जाती है। तो बेसिकली हम option Chain की अगर बात करें तो येलो पार्ट जो है वो सारा कॉल साइड पे इन द मनी होता है, व्हाइट साइड पे जो है वो सारा आउट ऑफ द मनी होता है, इधर कंप्लीटली ऑपोजिट हो जाता है। पर इस केस में यहाँ पे आपको अच्छा एडवांटेज नहीं मिलता क्योंकि यहाँ पे चीज़ें अच्छे से डिराइव नहीं होती। हम जनरली कॉल साइड को अगर रेफर करते हैं तो हम रेजिस्टेंस के लिए रेफर करते हैं और पुट साइड को रेफर करते हैं तो हम उसको सपोर्ट के लिए रेफर करते हैं। पर यहाँ पे इतनी क्लैरिटी नहीं है, तो अगर आपको क्लैरिटी चाहिए तो आप sensibull की option Chain पे जा सकते हैं। sensibull की option Chain पे जो ओपन इंटरेस्ट है वो आपको डायरेक्टली बार के थ्रू दिखेगा, कॉल साइड पे भी और पुट साइड पे भी आपको अच्छे से बार्स के थ्रू ओपन इंटरेस्ट बढ़ता हुआ घटता हुआ दिख जाएगा। तो ये चीज़ें अपडेट होती रहती है जिससे मार्केट डायरेक्शन भी प्रेडिक्ट कर सकते हो कि मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा।